अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं Umme Maryam और आप देख रहे हैं Umme Maryam official। तो आज हम जिस टॉपिक पे डिस्कस करने जा रहे हैं वो है leadership। आपने leadership की बहुत सारी क्वालिटीज़ सुनी होंगी, बहुत सारी पर्सनालिटी ट्रेट्स पे डिस्कशंस की जाती हैं और बहुत सारी थ्योरीज़ हैं इसके बारे में, बहुत से स्टाइल्स बताए जाते हैं। लेकिन leadership की एक ऐसी क्वालिटी है जिसका होना बहुत ज़रूरी है और उसके बगैर बहुत से कॉम्पिटेंट, बहुत से एक्सपीरियंस्ड और बहुत से नॉलेजेबल leadership जो है वो फेल हो जाती है, जो कि अपने गोल्स या एम्स अचीव नहीं कर पाती। तो आइए देखते हैं कि वो क्वालिटी क्या है। लीडर का हाज़मा बहुत बड़ा होना चाहिए। आप हैरान हो रहे होंगे हाज़मा बड़े होने से क्या ताल्लुक़ है। तो एक कामयाब लीडर के लिए सारी चीज़ों को डाइजेस्ट करना बहुत ज़रूरी है। अगर एक लीडर छोटी-छोटी बातों पे हाइपर हो जाएगा, रिएक्ट करेगा और अपनी टीम की तमाम तर वीकनेसेस और स्ट्रेंथ्स को सामने नहीं रखेगा तो वो कभी भी कामयाब नहीं हो सकता। बहुत से कॉम्पिटेंट, बहुत से एक्सपीरियंस्ड लीडर इस वजह से फ़ेल हो जाते हैं क्योंकि उनको इमोशनल कंट्रोल हासिल नहीं होता और अपनी उनकी जो पर्सनालिटी होती है वो इम्बैलेंस रह जाती है। वो लोगों से अपने आप को यूनिक समझने लगते हैं। तो अगर एक लीडर कामयाब होना चाहता है तो उसे अपनी टीम की तमाम तर वीकनेसेस, तमाम तर स्ट्रेंथ्स पे नज़र रखनी चाहिए। जब वो किसी को कोई काम डेलीगेट कर रहा हो तो उसे उसकी वीकनेस का और उसकी स्ट्रेंथ दोनों चीज़ों का पता होना चाहिए। और अगर किसी के बारे में कोई पर्सनल वीकनेस पता चल जाए तो वो उसको स्प्रेड ना करे और लोगों के राज़ों को राज़ रखे और अपने सीनियर्स की बातों को भी डाइजेस्ट करे, उनकी जो तजावीज़ हैं या उनके ऑर्डर्स होते हैं उनको भी सुने और इम्प्लीमेंट करे और अपनी टीम के साथ एक रेपुटेशन बिल्ड करे, उनका कॉन्फिडेंस गेन करे। और ऐसे में उसे बहुत हम्बल होना, बहुत बैलेंस्ड होना बहुत ज़रूरी है। और यही क्वालिटी अल्लाह ताला ने हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए भी फरमाई। आपके बारे में कुरान मजीद में आता है कि अगर आप सख्त मिजाज होते और नरम दिल ना होते तो लोग आपके इर्द गिर्द जमा ना होते, बल्कि आपसे दूर भाग जाते।
तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मिज़ाज के बारे में कौन वाकिफ़ नहीं है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने सहाबा और अपने दोस्तों के साथ ही नहीं बल्कि अपने दुश्मनों के साथ भी बहुत नर्म मिजाजी के साथ, बहुत तहम्मुल के साथ पेश आते थे और यही क्वालिटी आपकी कामयाबी का ज़ीना बनी और आप आज तक आपकी तालीमात इतनी कामयाबी से लोगों में प्रैक्टिस की जाती हैं तो उसकी यही वजह है। तो इसलिए एक लीडर का हाज़मा बहुत मज़बूत होना चाहिए।